दोस्तों, आज की हमारी वीडियो 3G cutting पर है। 3G cutting अप्लाई करके आप अपनी सभी बेलदार फसल जैसे घिया, तोरी, करेला, पेठा की पैदावार कई गुना बढ़ा सकते हैं। हमने हमारी करेले की बेल पर 3G cutting अप्लाई की थी, चलिए देखते हैं।
ये देखो दोस्तों, कितने अच्छे से फ्लावरिंग और फ्रूटिंग हो रही है। काफ़ी सारे छोटे छोटे करेले भी बनने स्टार्ट हो रहे हैं। 3G cutting करने से आपके प्लांट पर फीमेल फ्लावर ज़्यादा आने लगते हैं। फीमेल फ्लावर से ही फ्रूटिंग होती है। चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए आपको सिंपली एक डायग्राम चित्र के माध्यम से 3G cutting करना सिखाते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Rooftop gardener karamveer channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट गार्डनिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
मान लो ये ज़मीन या गमला है जिसमें आपने अपना प्लांट लगाया है। सबसे पहले आपके प्लांट की जड़ें बनेगी। ये हमने जड़ें रूट्स बना दिए। अब सबसे पहले आपके प्लांट की मेन ब्रांच निकलेगी। ये हमारी मेन ब्रांच निकल गई। अभी इसमें पत्ते भी बना देते हैं। ये हमारी मेन ब्रांच है। अब इसकी 3G cutting स्टार्ट होगी। पहला स्टेप है, आपको अपनी मेन ब्रांच में से नीचे से पत्ते काउंट करने हैं। नीचे से लगभग चार से पाँच पत्तों तक आपको कोई भी साइड ब्रांच नहीं निकलने देनी है। नो साइड ब्रांच। अगर चार पाँच पत्तों तक कोई साइड ब्रांच निकलती है तो आप उसे हटा दें, रिमूव कर दें, जैसा आप ऊपर वीडियो में देख रहे हैं। ये हमारी मेन ब्रांच है, मुख्य शाखा। इसे फर्स्ट जनरेशन ब्रांच, पहली पीढ़ी की शाखा भी बोलते हैं। सेकंड स्टेप है, आपको अपनी main branch first generation branch के पत्तों को नीचे से काउंट करना है और लगभग 10 से 12 पत्तों के बाद आप अपनी मुख्य शाखा को ऊपर से काट दें, कट कर दें। Cut the main branch after 12 leaves. ऐसा करने से आपकी main branch first generation branch में से और ब्रांचेज निकलेगी। नीचे पाँच पत्तों तक हम किसी भी ब्रांच को नहीं लेंगे। पाँच पत्तों के बाद आप साइड ब्रांच को निकलने दें। ये हमारी तीन साइड ब्रांच निकल गई है। अभी इसमें पत्ते बना देते हैं। ये सारी हमारी सेकंड जनरेशन ब्रांच है। दोस्तों, मेन ब्रांच से जो भी ब्रांच निकलेगी उसे हम सेकंड जनरेशन ब्रांच बोलेंगे, दूसरी पीढ़ी।
एक बार मैं जल्दी से आपको अब तक का प्रोसेस दोबारा बता देता हूँ। पहला स्टेप था, हमने हमारी मेन ब्रांच में पाँच पत्तों तक किसी भी साइड ब्रांच को नहीं निकलने दिया। दूसरा स्टेप था, हमने हमारी main branch first generation branch को 12 पत्तों के बाद कट किया, जिससे मेन ब्रांच से और ब्रांच निकली, जिन्हें हम सेकंड जनरेशन ब्रांच बोलेंगे। सेकंड जनरेशन ब्रांच, दूसरी पीढ़ी, ये तीनों हमारी सेकंड जनरेशन ब्रांचेज हैं। तीसरा और फाइनल स्टेप, दोस्तों अभी आपको सेकंड जनरेशन ब्रांचों को भी लगभग 10 से 12 पत्तों के बाद कट करना है। Cut the second generation branch after 12 leaves. ऐसा करने से आपकी सेकंड जनरेशन ब्रांच से नई नई ब्रांच निकलेगी, जिन्हें हम थर्ड जनरेशन ब्रांच बोलेंगे। हमने हमारी तीनों सेकंड जनरेशन ब्रांच को 12 पत्तों के बाद कट कर दिया है। अभी इन सेकंड जनरेशन ब्रांचेज में से नई नई ब्रांच निकलेगी। ये जो नई ब्रांच निकलेगी ये सारी हमारी थर्ड जनरेशन ब्रांचेज है, तीसरी पीढ़ी की शाखाएं। इन्हीं में हमको फ्रूटिंग मिलेगी। इनमें भी पत्ते बना देते हैं। ये हो गई आपकी 3G cutting. दोस्तों ये जो थर्ड जनरेशन ब्रांचेज, तीसरी पीढ़ी की शाखाएं हैं, इन्हीं में आपके ज़्यादा से ज़्यादा फीमेल फ्लावर आएंगे, जिनसे फ्रूटिंग होगी। आपको थर्ड जनरेशन ब्रांच को कट नहीं करना है। ये सारी हमारी थर्ड जनरेशन ब्रांच है, इन्हें आपको कट नहीं करना है। आपकी 3G cutting हो चुकी है। 3G cutting का फ़ायदा मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों फर्स्ट जनरेशन और सेकंड जनरेशन ब्रांच में मेल फ्लावर ज़्यादा आते हैं, जो कुछ टाइम बाद अपने आप गिर जाएंगे। ये है आपके मेल फ्लावर, नर फूल। और जो आपकी थर्ड जनरेशन ब्रांचेज है, तीसरी पीढ़ी की शाखाएं, इनमें आपके ज़्यादातर फीमेल फ्लावर ही आएंगे, जिनसे आपको फ्रूट मिलेगा। लगभग हर पत्ते के साथ आपको एक फीमेल फ्लावर मिलेगा। इस प्रकार आप 3G cutting करके अपनी बेलदार फसल जैसे घिया, तोरी, करेला, पेठा, लौकी इत्यादि में ज़्यादा पैदावार ले सकते हैं। दोस्तों आप फीमेल फ्लावर और मेल फ्लावर को आसानी से पहचान सकते हैं। फीमेल फ्लावर के नीचे आपको छोटा सा फ्रूट बना दिखेगा, जबकि मेल फ्लावर के नीचे ऐसा कुछ आपको देखने को नहीं मिलेगा। धन्यवाद दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आए। पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.